हम सफल किसानों की ढेर सारी स्टोरी कवर कर चुके हैं। हम कहते आए हैं कि अगर पढ़ा लिखा युवा खेती के अंदर आएगा तो उसे ट्रांसफॉर्म कर देगा। आज ऐसे ही युवा की हम बात कर रहे हैं, लक्ष्य जी। लक्ष्य जी जिनसे हमने पिछले साल मुलाकात की थी, उसमें वो ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहे थे प्रॉपर टेक्नोलॉजी और मैनेजमेंट के साथ। उससे आगे बढ़ते हुए अब वो चला रहे हैं एग्रो एजुकेशन फार्म। आखिर ये क्या चीज है, चलिए जानते हैं लक्ष्य जी की जुबानी। सर, यह जो आपका एग्रो एजुकेशन फार्म है, एग्जैक्टली ये क्या है और कब इसकी शुरुआत हुई वो बताइए।
देखिए, जब आप लास्ट टाइम आए थे तो आपकी वीडियो से हमें काफ़ी प्रोत्साहन भी मिला और बहुत इंक्वायरी आई कि जो हम चीज़ कर रहे हैं उसको लोग रेप्लिकेट करना चाह रहे हैं। तो उसी को थोड़ा इजी करने के लिए, क्योंकि फ़ोन पे सबसे ज़्यादा लगातार बात नहीं हो सकती, व्हाट्सएप पे भी मैं आधियों का तो रिप्लाई बैक भी नहीं दे पाता हूँ। अपना मैंने यूट्यूब चैनल भी करा जिस पे हम वीडियोस बना के डालते हैं, पर फिर भी जैसे कि तैरना आपको बोल के नहीं सिखाया जा सकता, खेती आपको पढ़ के नहीं सिखाई जा सकती। तो उसी चीज़ को एक सिस्टमेटिकली, एक चैनलाइज करके ढंग से सिस्टम बना के सिखाने के लिए हमने ये मॉडल यहाँ पे तैयार करा है। इसके अंदर हम यहाँ पे रहने की, खाने पीने की सारी व्यवस्था देते हैं और हर टाइप की ऑडियंस को केटर करते हैं। इसके अंदर जो आप मान लीजिए हार्ड कोर फार्मर है, जैसे कि किसान का बेटा है और वो बढ़िया तरीके से फार्म बनाना चाह रहा है, उसके लिए भी पैकेज है, उसमें आपका चार पाँच दिन का पूरा स्टे वगैरह सब होता है। और इस टाइप के लोग हैं जो सिर्फ थोड़े एंथुजियास्ट बोल लीजिए, उनके लिए हम एक आध दिन की वर्कशॉप कर लेते हैं। और कुछ ऐसे पेरेंट्स जो सिर्फ एक एक ऐसा लाइफस्टाइल दिखाना चाह रहे हैं, अपने बच्चों को दिखाने के लिए यहाँ पे लेके आते हैं, वो सिर्फ यहाँ पे आते हैं, ग्यारह बजे फार्म टूर होता है दो तीन घंटे का, उसके बाद वो बढ़िया सा लंच करते हैं और कैफ़े से हमारा कुछ भी सामान ख़रीदना हो ख़रीदते हैं, और फिर वो जब भी है अपना एक्सपोजर लेके उनको हम उतना ही बताते हैं जितना वो समझ पाए।
सर, अगर बात करें कि ये वाला जो एग्जैक्ट फार्म है, इस पे क्या क्या चीज़ें आपने उगाई हुई है वो बताइए।
हमारे पास इस पर्टिकुलर के अंदर मेरा जो ये सिंगल पैच है ये करीबन दस एकड़ का है। थोड़े थोड़े एरियाज़ में और डिस्ट्रीब्यूटेड है, वो करीब पंद्रह सोलह एकड़ यहाँ पे भी है। ये जटखोड़ गांव है और यहाँ पे चालीस से ऊपर तो सब्जियों की वैरायटी है। फिर इसके बाद पाँच छः टाइप के फ्रूटिंग भी हैं, बाकी अंजीरी, आंवला, इस टाइप की चीज़ें भी और हैं। जो पर्टिकुलर पैच में हमें अभी ये one of the three exotic patch है। जी।
तो सर, इसमें एक और चीज़ मुझे जाननी है, जैसे पिछली बार जब हम मिले थे तो आपने बताया था कि आप इस तरीके से मेंटेन करते हैं, एक चीज़ को आपने बुआई की है, दूसरे पे फल आ रहा है, तीसरी ख़त्म होने वाली है।
हम्म।
क्या यहाँ पे भी वो चीज़ें मेंटेन की गई है?
उस चीज़ को मेंटेन करके थोड़ा हमने और एक स्टेप आगे बढ़ाया है। उसी के अंदर डाटा को हमने देखते हुए और रिफाइनमेंट लाए हैं, और अब जैसे दो से तीन पैच थे, अब यहाँ पे तीन से चार पैच है।
लेकिन ऐसा हर फसल के साथ कर पाना बड़ा मुश्किल है, जैसे गाजर हो गया, मूली हो गया, और कुछ फसलें ऐसा भी है कि कोई जल्दी आ जाती है, कोई फसलें देर में आती है, तो उसको कैसे देखें और क्या चीज़ें ध्यान रखें किसान भाई?
हम्म। देखिए, इसमें तीन चीज़ें हैं। एक तो बीज की सिलेक्शन, अर्ली का है, सीजनल है या फिर लेट वैरायटी, अगैती या पिछेती जो होता है। उसके बाद हमें ये देखना पड़ता है कि मौसम कौन सा चल रहा है, क्योंकि बहुत चीज़ें होती है जैसे कि टमाटर हैं, वो हवाओं की डायरेक्शन के हिसाब से पकती हैं। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मैंने पंद्रह दिन बाद एक टमाटर लगाया, बहुत ज़्यादा इस बात के चांस है कि पंद्रह बीस दिन के गैप के होने के बावजूद भी वो एक ही टाइम पे पकेंगे, उसका भी ध्यान रखना होता है। उसके साथ साथ हमें तीसरी चीज़ का ये ध्यान रखना होता है कि जो हमने उसमें जो न्यूट्रिशन डाल रहे हैं, कभी कभार हम ये भी करते हैं कि जो चीज़ हमें दिख रही है कि ये हमारे पास ज़्यादा है और दूसरा पैच जल्दी पक रहा है, तो हम उसमें जान पूछ के थोड़ा सूखा डालते हैं ताकि उसकी ग्रोथ कम हो जाए, और हमें ये चीज़ की प्रोडक्शन एकदम चाहिए तो उसमें हम जम के वर्मी कंपोस्ट और अपनी खाद डालते हैं। तो वो थोड़ा सा इम्प्रोवाइजेशन भी करना पड़ता है। और ऐसे एक एक सब्जी के बारे में बताना तो मतलब एक घंटा हम यही बैठे रह जाएंगे और शायद मूली और गाजर ही हम कवर कर पाएँ, क्योंकि ऑफ सीज़न में या फिर अब जैसे पालक लगाने का टाइम है तो उसको भी हमें ऐसा नहीं है खुले में लगा देंगे। वैसे तो थोड़ा सा अब गर्मी आ रही है, लेकिन गर्मी के अंदर भी पालक धनिया उग सकता है, उसमें हम थोड़ी सी उसको टाटी या बोरी, गीली बोरी करके ढक दे जर्मिनेशन होने तक। तो ऐसी छोटी छोटी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं यहाँ पे अपना ट्रेनिंग प्रोग्राम के अंदर बड़े डिटेल में सिखाता हूँ, और होपफुली ये ऑनलाइन भी चालू हो जाएगा सून इनफ।
सर जैसे आपका ये जो है एग्रो एजुकेशन फार्म है, एग्रो टूरिज्म भी होता है, तो उसमें और आपके फार्म में मतलब कि क्या डिफरेंस है एग्जैक्टली होता है ये?
एक तरीके से ये उसी का ही एक सब पार्ट कह सकते हैं आप।
जी।
तो एग्रो टूरिज़्म के अंदर ही हमारा आ सकता है, पर एग्रो टूरिज़्म में क्या है ना, मेन फोकस ये रहता है कि आप एक अर्बन कम्युनिटी को एक विलेज लाइफस्टाइल दिखाते हैं। मेरे के अंदर यहाँ पे ये है कि हम यहाँ पे लाइफस्टाइल तो है हमारा जैसा है, लेकिन हमारा मेन फोकस है कि हम ऑर्गेनिक फार्मिंग यहाँ पे सिखाते हैं।
जी।
उसमें जैसा बंदा है उसके हिसाब से पैकेजेस है, एक दिन का भी वर्कशॉप है और चार दिन तक की ट्रेनिंग भी है। बाकायदा हमारे पास तो तीन महीने के इंटर्नशिप प्रोग्राम्स भी हैं, महंगे हैं पर वो वर्थ it है।
क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है खेती के अंदर आना? क्योंकि वीडियोस आजकल जैसे बनती है कि इतना कमा लिया, इतना हो गया, कमाते हैं लोग बाग, ऐसा नहीं है, लेकिन उसके पीछे की हकीकत कि उसने क्या मेहनत की है वो नहीं देख पाते हैं।
हम्म, हम्म।
तो आप उन्हें क्या कहना चाहेंगे?
भाई एड़ी चोटी का भाई एड़ी चोटी का जोर लगाना पड़ता है इसके अंदर। सही मायनों में दिन रात एक मैंने कई रातें हमने करी हुई हैं। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि सिर्फ आए कस्टमर्स तो आपने बस खाना खाया और चले गए, उसके पीछे की भी अलग मैनेजमेंट है। एक एक कप गिन के रखा हुआ है, एक एक गिलास गिन के रखा हुआ है, चम्मच है तो बढ़िया ढंग से साफ़ होके, अगर साफ़ भी धुल गए तो उसको कपड़ा मार के रखना पड़ता है, नहीं तो कांच पे निशान निशान आ जाते हैं। फिर आपको एक कुक हायर करना है, फिर सर्विंग का अलग एक थोड़े एटिकेट्स होते हैं, एक एम्बियंस डेवलप करना होता है। तो ये तो मैं कैफ़े की बात कर रहा हूँ। अगर आप नॉर्मल ऑर्गेनिक फार्मिंग की या सिर्फ खेती बाड़ी की भी फार्मिंग कर की बात करें, आप खुद किसान हैं, आपको पता है इसमें कोई वर्कर नहीं होते। रात में पानी चलना है खेतों में तो चलना है। आपने खेती करी है, वहाँ पे नील गाय आ गई या कोई भी और चीज़ आ गई, बंदर आ गए, दीमक की समस्या है, तो वो आपको खुद सॉल्यूशन करनी है। लोग बड़े ही बड़े ही ना एक रोमांटिसाइज सा व्यू प्रेजेंट हो जाता है लोगों के मन में कि यहाँ पे ये बढ़िया है, इसमें लाइफस्टाइल अच्छा है, वो है, लेकिन वो एक पहलू है, एक this is one side of a coin. इसका दूसरा साइड ये है कि हमारे को सुबह साढ़े चार पाँच बजे उठना होता है, पूरा काम देखना होता है और जब तक काम ख़त्म ना हो तब तक हमें सोना नहीं है। आप ये मत सोचिएगा कि मैंने जॉब छोड़ दी और ये यहाँ आ जाएंगे तो everything will be gold and glitter. वो ज़रूरी नहीं है, क्योंकि जितनी सक्सेस स्टोरीज़ हैं जो दिखाई जाती हैं उससे कई गुना ज़्यादा अनसक्सेसफुल स्टोरीज़ हैं जो दिखाई भी नहीं जाती हैं।
सर, यह जो आपका फार्म है एग्जैक्टली आप इसको मार्केट कैसे कर रहे हैं वो बताइए।
तो जो ये हमारा एग्रो एजुकेशन फार्म का जो कॉन्सेप्ट है, इसके अंदर भी हमारी एज सच कोई मार्केटिंग स्ट्रेटजी नहीं है, कहीं बैनर वैनर नहीं लगाते, कोई हमने कोई प्रमोशन नहीं करी। एक तो आप जैसे जो अच्छे लोग हैं जो अच्छे काम को दिखाते हैं, वो हमारा मार्केटिंग काफ़ी अच्छा हो जाता है। उसके बाद हमारा है ये सारा जो वर्ड ऑफ माउथ का ही है खेल। हमारे इतने खुद के कस्टमर हैं, मतलब पंद्रह सौ फैमिली तो हमारी वीकली है जो हमसे ख़रीदती हैं सामान, उन्हें ही आ जाती है। और हम खुद ही थोड़ा कर देते हैं कि जो हमारे टॉप फिफ्टीन ट्वेंटी हैं, हम उनको पहले हमने फ्री में बुलाया कि हम एक नई चीज़ चालू कर रहे हैं, आप आइए देखिए, आपके रिव्यूज़ हम लेंगे। जो बेसिक कॉस्टिंग है हम वही लेते हैं और रीज़नेबल प्राइस है, अच्छा खाना है तो लोग आते हैं।
अब सर ये भी जानना है कि जैसे आपने बताया कि यहाँ पे कैफ़े है, तो कैफ़े में ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सारा का सारा जितना भी फार्म पे प्रोड्यूस है वो आप यहाँ पे खिला देते होंगे, बाकी बचे हुए का क्या कर रहे हैं?
हम्म, हम्म, हम्म। देखिए, जो Organic Acre है ना, मैंने कम से कम भी डेढ़ दो महीना ये नाम सोचने में करा था वेस्ट। वेस्ट तो नहीं कहेंगे, पर मेरे पास पूरी पूरी किताब है जिसके अंदर मैंने नाम के कॉम्बिनेशन सोचे हुए कि हम क्या है, कहाँ तक जा सकते हैं, क्या स्कोप है, क्या फ्यूचर है। तो Organic Acre मैंने नाम इसी हिसाब से रखा था कि Organic Acre फार्म स्टे भी बन सकता है, कैफ़े भी बन सकता है, Organic Acre Organic Acre institute भी हो सकता है, Organic Acre अपने आप में एक दालों की ब्रांड भी हो सकती है। तो हमारे इसके अंदर मेन हमारा अभी भी सिर्फ हमारा जो चेंज हुआ है वो यही है कि हम कस्टमर्स को यहाँ पे बाकायदा बुला के खाना खिला रहे हैं। हमारा बिजनेस मॉडल वही है। हमारा मेन मार्केटिंग का जो रिवेन्यू सोर्स है वो हम अपने यहाँ की सब्जियाँ, दाल, आटा, चावल जो भी चीज़ें हम उगाते हैं उनको प्रोसेस करते हैं। सब्जियाँ हैं तो उनका थोड़ा अचार करने लग गए हैं और अपना तेल निकाल लेते हैं सरसों से। तो जो फार्म प्रोड्यूस है वही हमारा सेल करके मेन रिवेन्यू सोर्स है। कैफ़े एक हमने एडिशन करा है, वैल्यू एडिशन है कि हम लोगों को यहाँ पे खाना वही वाला खिला के बनाते हैं और दिखाते हैं कि लोग जब खाते हैं ना, पूछते हैं दाल बहुत बढ़िया है, क्या बनाया था आपने। मैं उन्हें बोलता हूँ ये दाल की रेसिपी का कमाल नहीं, ये उसमें असली डले हुए सामान का कमाल है। वो अपने आप खरीद लेते हैं, चल मेरे लिए भी कर दे एक किलो दाल। बस हमारे को एक बार उस तक चखाना है कि हमारा, क्योंकि क्या है ना, यहाँ पे दुनिया ऐसी है कि पैकेजिंग अच्छी ना हो तो वो आपके प्रोडक्ट को देखती भी नहीं है खा के, और एक बार खा के देख ले तो हमें पता है ऑर्गेनिक में जान होती है। तो इसीलिए हमारा ये एक उसमें एडिशन है रादर देन एक सेपरेट मॉडल। और इसीलिए एक ही फार्म के अंदर हमने एक एरिया है वहाँ पे वो डेडिकेट कर दिया कि यहाँ पे मेहमानों का है, और फिर हम फार्म टूर कराते हैं, उन्हें खाना खिलाते हैं, बच्चों को एजुकेट करते हैं, प्रोफेशनल्स को एजुकेट करते हैं, उसी हिसाब से हमने कैटेगरीज कर रखी हैं।
सर, जैसे जो आजकल की सुपर मार्केट्स हैं उसके अंदर भी ऑर्गेनिक प्रोड्यूस वहाँ पे रखे जा रहे हैं, तो वो किसानों के लिए एज इन मार्केटिंग टाइप में भी अगर प्रोड्यूस बेच रहे हैं तो कैसे लाभकारी हो सकता है?
बेसिकली कहीं पे भी अच्छे दाम पे अश्योर्ड रिटर्न के साथ बिक जाए, अच्छी डील है, ठीक है ना। बस इसमें फंसने वाले यही काम होते हैं कि आपका वो पैसा टाइम से लौटाए ना तो, तो एक बार प्रोफाइलिंग करके कि बंदा जेन्युइन है, उस हिसाब से अगर आपको कोई सुपरमार्केट अप्रोच करता है तो I don't think there is a problem with that, क्योंकि एक तो ब्रांड भी बनती है आपकी कि सुपरमार्केट में जा रहा है, और दूसरा सुपरमार्केट के अंदर खपत भी एक थोड़ी ठीक होती है अगर अच्छी सप्लाई चेन की आपकी कोई रिटेल चेन है तो। ध्यान में यही रखना है कि पेमेंट टाइम से हो, जो भी चीज़ें हो वो रिटर्न में हो, तो I don't think there is a problem with that, you should go forward with that.
Sir, यह और जानना चाहते हैं कि जैसे जो Organic Acre आपका फार्म है, एग्जैक्टली फ्यूचर के हिसाब से आपके क्या प्लान्स हैं इसको लेकर, वो बताइए।
देखिए, प्लान्स तो बहुत हैं, और कहीं ना कहीं आज से पाँच साल पहले मैं शायद खुली आंखों से सपने ही देख रहा था और वो अब सामने होते भी दिखाई दे रहे हैं। पर मेरे को आप एक चीज़ पूछे कि खेती ने आपको क्या सिखाया, वो है सब्र, पेशेंस सिखाया मुझे खेती ने। मैंने पहले बहुत बढ़ा लिया था, घोड़े भी थे, गायें भी थी, मुर्गे भी थे, सब थे, अभी भी है। पर मेरा अब ये नियम बन गया है कि काम उतना होना चाहिए, कम भला, लेकिन उतना होना चाहिए जितना आपके हाथ में हो, यानी कि संभल जाए। तो जितना भी मैं प्रॉपरली मैनेज करके बढ़ाए जाऊंगा उतना मैं बढ़ाऊंगा। हम इसी में अब फार्म स्टे भी जोड़ देंगे, इसी में हम इंस्टीट्यूट टाइप की भी एक प्लानिंग कर रहे हैं, हमारा ऑनलाइन ट्रेनिंग का भी चल रहा है। और खेती मेरा पैशन है, इसमें मेरे को मज़ा आता है, और तो खेती तो हम कभी बंद करेंगे नहीं। हाँ, अगर सब ठीक रहा, थोड़ा सा मैं इसमें मैकेनाइजेशन की तरफ जा रहा हूँ कि मैं कहीं ना कहीं लेबर से बहुत परेशान हो चुका हूँ। उनकी भी गलती नहीं है, लॉकडाउन था, ऐसा दौर था जिसके अंदर मैंने देखा कि ये लेबर डिपेंडेंसी थोड़ी कम करनी पड़ेगी। तो कुछ कुछ वीडिंग की मशीन है, कुछ कुछ सीडिंग की मशीनें हैं, स्प्रेइंग की हैं। जैसे कि हम ड्रिप की बजाय अब उसमें ड्रिप के साथ साथ वेंचुरी लगा रहे हैं कि जीवामृत और वेस्ट डिकम्पोजर का स्प्रे ना हो, पानी के साथ ही चले जाए। इसी को हम और एफिशिएंट करना चाह रहे हैं। ज़्यादा खेती बढ़ाने से मेरे को हमेशा ये लगता है कि एफिशिएंसी पे काम दे, तो उसमें सरदर्दी भी कम है और मज़ा भी उसी में है। तो हमारे को कोई ऐसा नहीं है कि एकदम हमारे को बिल्कुल और बड़ा हो जाना है। मेरे को बस ये है कि जो भी काम करूँ उसमें सेटिस्फेक्शन हो, और ये है कि पैसे बच जाएँ, अपना रोटी पानी चलता रहे।
सर, अगर बात करें कि आखिर में जैसे कोई यूथ अगर खेती के अंदर आना चाहता है या और कोई भी खेती के अंदर आना चाहता है तो आप उसे क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं एक तो अपने आप को इतना अभी कोई बड़ा नहीं मानता, मतलब कुछ चीज़ें होती है ना जो तजुर्बा आपको एक्सपीरियंस ही सिखाता है। तो 26 साल में मैं अभी अपने आप को इतना नहीं मानता कि मैं कोई ऐसे आपको रोल मॉडल बन जाऊँ। बाकी यूथ के लिए यही है, देखिए काम कोई सा भी हो अच्छा है, मन लगा के करो, पैशनेट रहो और उसको करते रहो। कोई भी बिजनेस है इन्वेस्टमेंट माँगता है, आपके टाइम की भी, आपके अटेंशन की भी, आपके पैसे की भी। ये वाला बहुत ज़्यादा अटेंशन माँगता है, बहुत ज़्यादा पैसा भी माँगता है और इसके अंदर बहुत ज़्यादा मेहनत भी है। तो अगर आप वो सब कर सकते हो और आप पैशनेट हैं तो ये अच्छी चीज़ है। अगर आप सिर्फ पैसे के लिए सोच रहे हैं कि इसमें क्विक मनी में रहा जाएगा तो इसमें आप बर्न आउट हो जाएंगे। तो उस हिसाब से काम बढ़ाइए, उतना ही घुसिए जितना आपकी कैपेसिटी हो। इसमें कोई ईगो की बात नहीं है कि एक एकड़ में अगर कोई बहुत अच्छा काम कर रहा है तो वो कहीं ना कहीं बहुत अच्छा है उनसे जो दस एकड़ में एकदम रेड पीटे बैठे हैं। दे यूरिया, दे कुछ भी, जो आपका दवाई वाला बोल दे वो डाल देंगे, कुछ समझ नहीं, कुछ ढीले का कुछ उग नहीं रहा। उससे मच बेटर है कि कम काम करें, समझदारी से करें, जितनी इन्फॉर्मेशन गैदर कर सकें। बेसिकली इनका जितना भी ऊपर से नीचे तक वीडियोज़ है सारी देख लीजिए, क्योंकि आपकी सारी वीडियोज़ में एक नई बातें होती हैं। मुर्गे से लेकर बकरी से लेकर ट्रैक्टर की टूर से लेकर आपने तो पूरा कवर कर रखा है, चिट्ठा है। तो जितनी इन्फॉर्मेशन ले सके और उसके बाद घुसे उतना ही बढ़िया। और घुसना भी है तो मैं अपनी वीडियोस में भी कहता हूँ कि सब्जियों के लिए एक बीघा इज़ मोर देन इनफ, और पक्की या मोटी खेती करनी है तो उसके लिए एक एकड़ इज़ मोर देन इनफ। क्योंकि पहले आप खुद करिए और तब आपको समझ में आएगा कि इसमें क्या-क्या गलतियाँ हैं।
तो किसान भाइयों, ये थी हमारी लक्ष्य जी से बात। Organic Acre फार्म को लक्ष्य जी और उनके भाई मृणाल जी चलाते हैं। यहाँ पे आज हमने जाना कि ऑर्गेनिक फार्मिंग कैसे कर सकते हैं, साथ में ऑर्गेनिक प्रोड्यूस की मार्केटिंग कैसे करें, अलग-अलग तरीके क्या हो सकते हैं। अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में सर का आपको मेल आईडी मिल जाएगा, आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि ये वीडियो कैसी थी और क्या सुधार किए जा सकते थे। वीडियो हम समाप्त करते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय किसान।